Hello friends, welcome to my channel Spirit Education. This is Sujata. हम vocab सीख रहे हैं फ्रेंड्स। vocab में हम idioms कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट है क्लास, नोट डाउन करते रहिएगा नोटबुक में। स्टार्ट करते हैं, let's start. Don't जज a book by its cover. Idiom important है, मार्क करिएगा, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। Don't जज a book by its cover, कि किसी किताब को उसके कवर से जज नहीं करना चाहिए, किसी किताब को उसके कवर से जज मत करो। Don't जज something primarily by its appearance, कि किसी को उसकी बाहरी बनावट से, उसके रंग रूप से जज मत करो, उसको उसके रंग रूप से, उसकी बाहरी बनावट से जज नहीं करना चाहिए। एग्जाम्पल देख लेते हैं। सी ही से कहती है does not look intelligent. She कहती है he does not look intelligent, कि वह इंटेलिजेंट नहीं लगता। तो ही कहता है you can not जज a book by its cover, कि आपको उसकी रंग रूप, उसकी बाहरी बनावट से उसको जज नहीं करना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है कॉट बिटवीन टू स्टूल्स, दो स्टूलों के बीच पकड़ा गया, it mean दो मुसीबतों में एक साथ पड़ना, एक समान दो परेशानियों में पड़ना। When someone finds it difficult to choose between two alternatives, जब किसी को दो विकल्पों के बीच चुनाव करने में परेशानी होती है, जब किसी को दो विकल्पों के बीच चुनाव करने में परेशानी होती है, वो दो चुनाव नहीं कर पाता है, दो चुनावों के बीच में क्या है पड़ जाता है, उसे प्रॉब्लम होती है, उसके लिए आता है कॉट बिटवीन टू स्टूल्स की जब दो हमारे साथ एक साथ मुसीबत आ जाती हैं तो हम उसमें चुनाव नहीं कर पाते हैं। He had committed to both and now he is caught between two stools, कि उसने दोनों के लिए कमिट किया and now he is caught between two, अब वो क्या है, दो मुसीबतों में एक साथ पड़ गया। ओके फ्रेंड, कि जब हम दो काम एक साथ ले लेते हैं तो हमें ये समझ में नहीं आता हम क्या करें, हम दो मुसीबत एक साथ मोल ले लेते हैं, कि दो मुसीबत एक साथ मोल लेना इसका मीनिंग होता है। और नेक्स्ट है cross that bridge when you come to it, जब आप यहाँ आ गए हो तो इसको ब्रिज को पार करो, इससे निपटो। It means जब आप यहाँ आ गए हो तो इट आया है ब्रिज के लिए, क्रॉस that bridge, इस ब्रिज को पार करो। When you come to it, जब आप यहाँ तक आ गए हो तो इस ब्रिज को पार करो। It means जब कोई परेशानी आपके ने मोल ले ली है तो उससे निपटो। Deal with the problem if, अगर कोई परेशानी है तो उसके साथ डील करो। And when it becomes necessary, जो क्या है उसके लिए आवश्यक बन जाती है। मतलब जब कोई हमारे पास, हम किसी परेशानी में पड़ जाते हैं और हमारे ऊपर एक परेशानी प्रॉब्लम आ जाती है तो हमें उससे पीछे नहीं हटना चाहिए, उसका डट कर सामना करना चाहिए, उससे पीछे नहीं भागना चाहिए, उससे निपटने का कोई ना कोई रास्ता हमें ढूंढना चाहिए। तो he I think I need to hire a lawyer, he कहता है I think, मैं सोचता हूँ, I need to hire a lawyer, कि मुझे एक लॉयर हायर करने की आवश्यकता है। ही कहता है मैं सोचता हूँ कि मुझे एक लॉयर हायर करने की आवश्यकता है। तो सी कहती है cross that bridge when you come to it. She कहती है cross that bridge when you come to it, कि अगर परेशानी है तो उससे निपटो, अगर परेशानी है तो उससे निपटो। उसका मीनिंग होता है कि जब आप यहाँ आ गए हो तो इसे पार करो। It mean जब परेशानी आ गई है तो उसे निपटो। नेक्स्ट है क्राई ओवर स्पिल्ड मिल्क, गिरे हुए दूध पर रोना। दूध स्पिल्ड बिखर गया है कि बिखरे दूध पर रोना, कि अब तो दूध बिखर गया है, अब क्या होना है, अब तो व्यर्थ रोना है, व्यर्थ में प्रयास करना। इसका मीनिंग होता है व्यर्थ में प्रयास करना। To be unhappy about something that can not be undone, किसी चीज़ के बारे में दुखी होना जो कर नहीं सकते, जो हम उसे कर नहीं सकते, उस चीज़ के बारे में क्या हो रहे हैं, हम दुखी हो रहे हैं। तो it can not he helped don't cry over spilled milk. It can not he helped don't cry over spilled milk. वह उसकी सहायता नहीं कर सकता। Don't cry over spilled milk, जब आप उसकी सहायता नहीं कर सकते तो आप रोकर व्यर्थ का प्रयास करना है कि आप क्या कर रहे हो, जब उसकी सहायता ही नहीं कर सकते तो क्या है, व्यर्थ का प्रयास करना है। जब आप प्रयास ही क्या करोगे, आप उसकी सहायता नहीं कर सकते। नेक्स्ट है curiosity killed the cat. Curiosity killed the cat important है, मार्क करिएगा, सभी वर्ड इंपॉर्टेंट लिए हैं मैंने idioms. Curiosity killed the cat, जिज्ञासा ने बिल्ली को मार दिया। इसका मीनिंग हुआ जिज्ञासा ने बिल्ली को मार दिया। It means इतनी जिज्ञासा अच्छी नहीं है। Being too curious can get you into trouble. ये क्यूरियस होना, इतना जिज्ञासु होना आपको परेशानी मोल हो सकती है। आप इतना जिज्ञासु होना, आप परेशानी मोल ले सकते हो। ओके फ्रेंड्स, अगर आप क्यूरियस हो जाओगे तो आप क्या परेशानी मोल ले लोगे। कि इतनी जिज्ञासा अच्छी नहीं है। जब किसी के मामलों में हम पढ़ते हैं तो जैसे कोई किसी का घरेलू मामला है या दोस्त हैं, हम उनके बीच में आ गए हैं, तीसरा, दो दोस्त हैं और उनके बीच में तीसरा आ जाए और उनसे पूछे कि क्या हुआ है, उस मैटर के बारे में जानने की कोशिश करे, तो वो क्या हुआ, तुझे क्या मतलब है, इतना क्यूरियस क्यों हो रहा है तू, तुझे क्या लेना देना है, यही तो बोलेगा वो दूसरा। तो हम क्या उल्टी परेशानी मोल ले रहे हैं अपने सर। तो हमें इतना क्यूरियस नहीं होना चाहिए, किसी के बारे में जानने की हमें कोशिश नहीं करनी चाहिए। किसी का जब हम कुछ कर नहीं सकते उसके बारे में हम जानकर क्या करेंगे, किसी के काम तो हम उसके आ नहीं सकते और हम उल्टा क्या कर रहे हैं, क्यूरियस हो रहे हैं। तो हमें किसी के अंदर नहीं झांकना चाहिए।
जो जैसा है वो वैसा है, हमें उसके अंदर झांकने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। Don't ask about his divorce, curiosity killed the cat. उसके डिवोर्स के बारे में बात मत करो, क्यूरियोसिटी किल्ड the cat. इतनी जिज्ञासा अच्छी नहीं है कि हम किसी की जो निजी लाइफ है उसके बारे में हम जान रहे हैं, वो अच्छा नहीं है। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट है कट कॉर्नर। कट कॉर्नर आता है टू टेक शॉर्टकट, शॉर्टकट लेना। हम क्या करते हैं, हम शॉर्टकट लेते हैं अपना समय और पैसा बचाने के लिए। किसी काम को सही से नहीं करना, किसी काम को सही से नहीं करना। When something is done badly to save money, कि पैसा बचाने के लिए किसी काम को बुरे तरीके से करना, लापरवाही से करना, ध्यान से नहीं करना। कि हम क्या करते हैं, समय और पैसा बचाने के लिए कभी कभी हम ऐसा करते हैं, किसी काम को लापरवाही से कर देते हैं, बेढंग से कर देते हैं, हम ध्यान ही नहीं देते और बाद में हमें क्या मुसीबत मोल हो जाती है। जैसे मैं एग्जाम्पल लेती हूँ, एक एयरलाइन है, एक एयरलाइन जब पे आरोप लगाया जाता है कि उसने क्या है, यात्रियों की सुरक्षा का ध्यान नहीं रखा और कॉर्नर कट कर दिए। It means corner cut करने का मतलब है उसने यात्रियों की सुरक्षा का ध्यान नहीं रखा, समय और पैसा बचाने के चक्कर में उसने ध्यान नहीं दिया। एयरलाइन ने, जो एक एयरलाइन है, वो कंपनी है, उसने पैसा बचाने के चक्कर में, समय बचाने के चक्कर में यात्रियों की सुरक्षा का ध्यान नहीं रखा और अपने मनी को गलत ढंग से लगा दिया। ओके फ्रेंड्स, कि one airline was accused of cutting corner on safety. One airline was accused of cutting corner on safety. Okay friend, कि उसे ऊपर आरोप लगाया गया, उसने क्या कॉर्नर कट कर दिए और उनकी सेफ्टी का ध्यान नहीं रखा। It means उसने जो है सही से नहीं किया। इसका मीनिंग ये होता है। इसीलिए ये कहा जाता है कि हम जब समय और पैसे का बचाने के चक्कर में किसी काम को लापरवाही से करते हैं, ध्यान से नहीं करते, ढंग से नहीं करते, तो हम क्या करते हैं, उसमें गलत करते हैं। कट कॉर्नर, हम क्या ले लिया, शॉर्टकट ले लिया। ओके फ्रेंड, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है don't put all your eggs in one basket. Don't put all your eggs in one basket, कि एक बास्केट में आप अपने सभी अंडे मत रखो, एक बास्केट में आप सभी अंडे मत रखो। इसका मीनिंग होता है कि आप एक जगह या किसी चीज़ में एक जगह अटेंशन मत रखो, एक जगह फोकस मत रखो, कि don't focus all of your attention on one thing और वन एरिया, कि एक चीज़ पर या एक एरिया पर, एक चीज़ पर या एक एरिया पर आप अपना पूरा फोकस मत रखो।
इसका मीनिंग होता है कि आप अपने जो पूरा पैसा है या अपना जो पूरा ध्यान है आप किसी चीज़ पर लगा रहे हो। एक पैसा है, आपने पूरा अपना एक किसी चीज़ पर, किसी कंपनी पर इन्वेस्ट कर दिया और आपके पास कुछ नहीं बचा। इसका मीनिंग होता है, जैसे ये कहावत इसीलिए कही जाती है, जैसे आपने एक टोकरी में अपने सभी अंडे रख लिए, बाई चांस वो टोकरी नीचे गिर जाती है और आपके सभी अंडे फूट जाते हैं, तो अब तो कुछ भी नहीं बचा। इसका मीनिंग यही होता है, अगर आप अलग अलग अंडे रखते तो आपके पास बचता, आप अलग अलग पैसा इन्वेस्ट करते तो आपके पास बचता और आपके पास सेफ रहता, और आपने एक साथ एक जगह सारा पैसा इन्वेस्ट कर दिया तो आपके पास कुछ भी नहीं बचा। तो ये कहावत इसीलिए कही जाती है, don't put all your eggs in one basket, कि एक जगह या एक कंपनी पर अपना फोकस मत रखो, अपना पैसा इन्वेस्ट मत करो। ओके फ्रेंड्स, तो I hope आपको सभी idioms क्लियर हुए होंगे और सभी idioms मैंने इम्पोर्टेंट लिए हैं। ओके फ्रेंड, कोई आपको डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में नीचे लिखना, मैं उसको ज़रूर दूर करने की कोशिश करूँगी। ओके फ्रेंड, और जिन्होंने मेरी लास्ट वीडियो नहीं देखी है, मैंने रूट वर्ड से भी क्लासेस दी हैं और वो मेरे चैनल पर जाएं, विजिट करें और मेरी सभी वीडियो को चेकआउट करें। ओके फ्रेंड्स, और नोट्स अपने प्रॉपर बनाएं। सभी मैंने idioms, synonym, antonym, one word substitute सभी इंपॉर्टेंट लिए हैं, सभी क्लासेस मैं करा चुकी हूँ। ओके फ्रेंड्स, ये हमारी 155 क्लासेस समथिंग हो गई हैं, तो आप चैनल पर जाएं, विजिट करें और सभी क्लासेस देखें, प्रॉपर नोट्स तैयार करें। ओके फ्रेंड्स, तो आप जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सभी लाभ उठा सकें इसका। Thanks for watching, take care, bye bye.